देखिए, मुझे लगता है राजनेताओं को, राजनीतिक दलों को भारत के मर्म पर टिप्पणियां करने से बचना चाहिए। वो काम आपका है भी नहीं। आप क्यों अतिक्रमण करते हैं उस डोमेन में जिसको आप जानते नहीं, समझते नहीं? आप मनरेगा पर बोलो, सपा बसपा खिलाफ बोले, बसपा सपा खिलाफ बोले, सब मिलके भाजपा खिलाफ बोलो, भाजपा मिलके आप सबके खिलाफ बोले। अच्छे विषय हैं तो उनसे लड़ो। आप धर्म संस्कृति में क्यों घुसते हो, मैं ये नहीं समझ पा रहा। जब जब घुसे तब तब लुटपिट के लौटे। क्यों जाते हो अपनी गठरी लुटवाने भैया? नौ दिन अब तो रहे नहीं प्रणब दादा, डॉक्टर प्रणब मुखर्जी, नौ दिन किसी भी पद पर वो रहे, भारत के राष्ट्रपति के पद पर रहे, तब भी नौ दिन एक पक्ष की नवरात्र और नौ दिन दूसरे पक्ष की नवरात्र। अपने गांव में छह फुट की ऊंची दुर्गा प्रतिमा स्थापित करके बिना सिला वस्त्र पहनकर नौ दिन शतचंडी पाठ करते थे प्रणब मुखर्जी। वो समझदार आदमी नहीं थे क्या? वो देश के खिलाफ थे क्या? ये संविधान के खिलाफ थे? उनसे ज्यादा तो संविधान किसी को याद भी नहीं होगा। मेरा उनसे रहा तीन दशक का परिचय। आप लोग कहां कहां से विषय ले आते हो, फिर लुटपिट जाते हो, कहते हो अरे मेरे तो एटीएम से सब पैसा निकल गया, चुनाव में कोई वोट ही नहीं आया, वोट कहां से आएगा? ऐसे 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 काम करोगे तो भैया ये समझना होगा। ये भारतीय जनता पार्टी का कोई पराक्रम नहीं है ज्यादा, लेकिन हां भारतीय जनता पार्टी ये जरूर समझ गई कि भारत के जो मर्म स्थल हैं, जो उसकी आत्मा को छूने वाले विषय हैं, उनके साथ रहो। और भाजपा पहली पार्टी नहीं है कि सारी बुद्धि इन्हीं में आई। यह भी विनोद सिंह को समझना चाहिए, आशीष चतुर्वेदी की पार्टी को समझना चाहिए। यह चेतना सबसे पहले महात्मा गांधी में आई थी, जब उन्होंने सोचा कि इस देश में जब साक्षरता की दर बहुत कम थी, इस देश को अगर एक करना है, तमाम जातियों में बटा देश, तो उन्होंने एक प्रतीक चुना, राम राज्य, राम। उस वक्त अगर उदित राज होते और मणिशंकर अय्यर होते तो गांधी जी को भी खरी खोटी सुनाते, सुनाते ना। भाजपा वहीं से समझ गई थी कि इस देश में मर्म क्या है। गुनाह बेलज्जत, कोई जरूरत नहीं थी। आपको सफाई देनी पड़ रही है कि मैं कुंभ के खिलाफ नहीं, आपको भी और आप पार्टी को भी पूरी। क्यों बोले? कुंभ के खिलाफ कोई राजनीतिक दल जा भी नहीं सकता, किसी की हैसियत भी नहीं।
और एक अद्भुत बात बता दूं, अभी स्मरण में आ गई आशीष जी, ये डाटा आपके जरूर काम आएगा कहीं ना कहीं। जितने वोट पर 19 की सरकार बनी, जितने वोट पर 14 की सरकार बनी, उस, उससे ज्यादा लोग कुंभ में नहाने आए थे। अभी जो लेटेस्ट कुंभ अयोध्या में हुआ, अरे प्रयागराज में हुआ, अच्छी बात है ना, रोचक बात है ना। जितने वोट पर देश भर में भाजपा 300 पार कर गई, अद्भुत बहुमत ले गई, उससे 4 करोड़ ज्यादा लोग अकेले कुंभ में नहाने आए थे। तो जो लोग कुंभ पर टिप्पणी करने का दुस्साहस करेंगे उनके लिए तो प्रार्थना की जा सकती है कि ईश्वर इन पर दया करो
जी।
और एक बात हमेशा ध्यान रखिए, बार बार बात आती है, तमाम बौद्धिक लोग सवाल उठाते हैं धर्मनिरपेक्ष। भारत का राष्ट्र राज्य, भारत की राज्य सत्ता पंथ निरपेक्ष है, होनी चाहिए, वो धर्म विरुद्ध नहीं होनी चाहिए। भारत की सत्ता का माथा गुरुद्वारे में भी झुकना चाहिए, चर्च में भी झुकना चाहिए, दरगाह में भी झुकना चाहिए, काशी विश्वनाथ में भी झुकना चाहिए। क्यों नहीं झुकना चाहिए? क्यों नहीं झुकना चाहिए? झुकना ही चाहिए। अयोध्या में भी झुकना चाहिए, मथुरा में भी झुकना चाहिए। ये कोई गलत बात है? कोई चोरी है? कोई पाप है? कोई नेता चला जाए तो दूसरी पार्टी के लोग कहते हैं, देखो भैया क्या बुराई है, क्यों नहीं जाएंगे, हम क्या उनके विरुद्ध हैं? तो आइए साहस दिखाइए और कहिए हम इन सबके विरुद्ध हैं। ये गुपचुप गुपचुप गुल्ली डंडा मत खेलिए, साहस दिखाइए और कहिए कि हम इनके विरुद्ध हैं, बाबा विश्वनाथ के विरुद्ध हैं, हम तिरुपति बालाजी के विरुद्ध हैं, हम चर्च के विरुद्ध हैं, हम गोल्डन टेम्पल के विरुद्ध हैं। बोल सकते हैं, जाना ही चाहिए, क्यों नहीं जाए
जी।
हम सरकार का कोई पंथ नहीं होगा, वहां तक सहमत हैं। भारत के रक्त में धर्म है, उसके डीएनए में धर्म है मित्र। रक्त से डीएनए अलग नहीं कर सकते, करोगे तो नुकसान उठाओगे। उसका ज्वलंत उदाहरण Congress सामने है। राजीव गांधी के समय में 403 सीट पाने वाली पार्टी आज 44 सीट पर है। धन्यवाद।